इस में सेकंड एक्सराइज की थी फिर्स नहीं की तो स्टार्टिंग से सुरू करते हैं इस एक रिलेशन एट फंक्षन इस लेशन एंट पॉंक्षन अनिर्ट आपका और कोई रहता है या हो गया जिए पर फ्रॉफ जिव अगला है जो वो जाई तो जिए उस बाता है ना वह तो फ्लेवस में नहीं है ना आप सिर्फ सेकंड एक्सरसाइज क्या होता है इस हम कर चुके हैं रिलेशन कर रहें है रिलेशन क्या होता है जैसी एक A set है यह B set है एक में थ्री एलिमेंट है A B C तीन एलिमेंट हैं यहां पर यहां कम ले लो नहीं तो जादा बढ़ा होगा है एक 1 को हम A से असोशेट कर सकते हैं 2 को भी A से असोशेट कर सकते हैं 3 को भी A से यहां से असोशेट कर सकते हैं यहां से असोशेट कर सकते हैं यहां से असोशेट कर सकते हैं ठीक है देखो जरब हम क्या लिख सकते हैं इसको यहां से एसे बी तक एक रिलेशन रिलेशन बन गया और वह रिलेशन क्या कर रहा है तूंको यह सोचिए तरहे यह है आज आज़ेटेटेटेटेटो यह का कर रहा है इन व्हींत को आपस में रिलेट कर रहा है तो यह होता है यह रिलेशन जरूरी नहीं कि यह सार है आपस मैं आसोशैट हो जैसे आर ठीक करेगा थरी को बीजिए करेगा कि एक रिलेशन एगर एक रिलेशन होता है एक लोगार्यशन होता है एक रोस भी क्या होता है A cross B में क्या elements होते हैं इसे हम कहते हैं Cartesian product of A and B Cartesian product of A and B यह जो आमने पहले relation लिखा था जिसमें first set था ता हर element दूसरे set के हर element से associate होता है वह relation होता है Cartesian product of A and B right जैसे हमने लिखा था 1A 1B 2A 2B 3A 3B बाकि सारे relation a cross b के ही सब्सेट होते हैं अने तो आप नीचे क्या पढ़ते रहते यो ना वापस दिखाऊ है जो भी आप वोड़ रहे हैं नीचे बट आप तो नीचे देखके पढ़ रहे होते हैं क्या पढ़ रहे होते हैं तो लिख रहा हूं उसको बिटा सामने देखो मैं कुछ लिख रहा हूं आप कुछ और पढ़ रहे हो आपको समझ कैसे आएगा पिर वाज चीक है एक रोस भी इस एक रोस भी को कहा दाता है यूनिवर्सल रिलेशन एक रोस भी क्या है एक रोस भी इस उनिवर्सल रिलेशन है एक रोस भी इस उनिवर्सल रिलेशन तानिर दाउट हो गया है तुम आ क्यों नहीं दे यह तो अच्छा कॉन आउट हो गया और हो गया देवेश अच्छति वेश टाइप्स ऑफ रिलेशन थाइप्स ऑफ रिलेशन पर चुछ एक रोस यूनिवर्सल रिलेशन जो मैं आपको बता चुका हूं रिख्ष रिलेशन यूनिवर्सल रिलेशन किसके इकवल होता है एक रोस बीके रराबर होता है कि कैंक है सेकंड उटे में अपी रिलेशन Empty Relation Third होता है Reflexive Relation Empty Relation Psi होता है Next है Symmetric Relation Fourth होता है Transitive Relation Transitive Relation Past Type के हमारे पास Relation ठीक है Five Type के Relation है Universal Relation Universal Relation Cartesian Product of Sets Last Year भी क्या था हमने उसी के बराबर होता है जब A Set का हार Element B Set के हार Element से Associate होता है तो हम उसे बोलते है Universal Relation Empty Relation Empty Relation क्या होता है बताओ अब बताओ कौन बोल रहता है Anirut Empty Relation What is Empty Relation? जिसका कोई Element अब बताओ साथ साथ नहीं से यहां पर कोई Element किसी और Element के साथ रिलेए तीन Element है और यहां भी तीन या चार्ट कितने भी Element हो सकते हैं कितने भी हो सकते हैं वो को जरूरी नहीं है If No Element of Set 1 is Associated with Any Element of Set Sorry, No Element of Set A is Associated with Any Element of Set B So, हम रिलेशन को क्या कहेंगे? Empty Relation ठीक है? A Relation R is Set to be Empty If No Element of Set A is Associated with Any Element of Set B A Set का कोई भी Element B Set के किसी Element से Associate नहीं है So, Relation को हम क्या कहेंगे? Empty Relation ठीक है? और Empty Relation 5C नहीं होता है Empty Relation होगा पिसमे कोई? अच्छा No Element of Set A will Associated with Any Element of Set A So, यह Empty Relation होगा Second Third, sorry Reflexive Relation यह जरूर होगा Reflexive Relation क्या होगा? Basically Reflexive Relation पता नहीं आज कुछ ऐसा लग रहा है कि जन से पढ़ाया नहीं जा रहा है आपको भी ऐसा लग रहा है? ज़िए को फड़ा सिस्टमेटिकली नहीं बता रहा है जा रहा है तुछ ऐसा जैसे पूरी कॉंसेंट्रेशन जब नहीं होते हैं ज़िए फड़ा कुछ पूरा कॉंसेंट्रेशन बन नहीं रखे है जब करके से तुप पढ़ाना तो पढ़ेगा है और यह भी कारतिके की बार ठीक है कि कर का सकते हैं कॉंसेंट्रेशन नहीं भी बन रही तो भी पढ़ाना तो पढ़ेगाई और और जब कर सकते हैं तो प्लिक्र सेते हो यह और करते हैं थोड़ा अपन नहीं लगाएख था छोड़ सते और लगिए लिए अज़नी जब आपका मन तके तो बास तवल लिग्किट ए तो उसका मुझे भी आपको प्लेकर रिए नाइशन नहीं हो पारा मैंने पिछले पेज़ के आपको बतायता है कि रिलेशन स्रॉम ए टू बी बट ऐसा कोई जरूरी नहीं है कि राइट-ंड साइड में अलग सेट होना चाहिए रिलेशन अगर इधर होगा तो एसेट से एसेट कर भी हो जाएगा अब्सक्राइब कांट आपको आपने असीट साइट सेमेलिमेंट अर्जुन सेटो यह ग्रीचित जरूरी नहीं कि ने इसके लिए डिफाइन होगा दोनोंसाइट सेमेलिमेंट विएtwo यह सेट में तो रिलेशन क्या करेगा रिलेशन तो दो एलिमेंट को आपस में असोसियेट करता है यहां पर वो दोनों सेम सेट्स के अलिमेंट को असोसियेट कर देगा जैसे कि लाइट इसको इससे असोसियेट कर दिया इसको इससे असोसियेट कर दिया चीक है तो दोनों साइट सेम सेट हो सकते हैं और जो हमारे इसमें इस exercise में या हमारे स्लिबस में जो रिलेशन है वह सारे रिलेशन दौनों सिप ऐसे ही रिलेशन है जो सेम से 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 तक डिफाइन होगे हमारे इस से आगे जब भी हम हो इस मानेंगे तो यहीं मानेंगे कि दोनों साइड साइड मनें वह सब्सक्राइब कर रहा ना कि रिफ्लेक्सिव रिलेशन को रिफ्लेक्सिव कब कहेंगे बच्छे बताओ जरा इस एक इस एडर पी ए सेट में जो है मान लों को यह एलिमेंट एक्स है तो एक्स इदर भी होगा क्योंकि दोनर साइट सेम सेट है अगर एसेट का हर एलिमेंट अपने आप से असोसियेट होता है एसेट का हर एलिमेंट अपने आप से असोसियेट है तो रिलेशन को का जाएगा रिफ्लेक्सिव चीक है एसेट का हर एलिमेंट अपने आप से असोसियेट है तो रिलेशन को क्या का जाएगा रिफ्लेक्सिव जैसे यहां को ow alcohol कि आसिए आप से जरूर ऑने है ठीख 텍वाइब कर आप से जरूर ऑना मौला इलेमेंट treatments आपसे vin नहीं है पर अपने आसोसिय जरूँज रहे लेकिन एक एलिमेंट ऐसा रहे जो आपने आप से आसोसिय नहीं तो फिर इलेशंट रिफ्लेक्सिव नहीं होगा तो रिदेशन को रिफ्लेक्सिव वहने के लिए क्या कंपल्सरी है Every element must associate to itself हर element अपने आपके साथ associate होना चाहिए तभी relation reflexive हो सकता है अगर एक भी element ऐसा रह जाता है which is not associated to itself then relation is not reflexive छीक है देखो ज़हां तो बिएशिण क्या लिखेंगे और ओल एय बिलॉंगई टू ए मतलब ए सद का वी एलेमेंटिव यजह आडए तुम है डॉइक इसको ऐसे बहुत सकते हो औरता आप से रिलेशन हुए तो यह आता है तो एच तो एसे निक्किने को मैं एकस पोमा वाई एकस कोमा एकस पोहर ऐलेमेट अपने यह उसका होना जाइब और फोर ए-पिलॉंगें टू ए डिलोउट स्टुर्य एह यह जोंके अधिए तो इस देन रिलेशन को में का क्यों एक यह आर रिलेशन कॉंक विए हार इज रेफलेक्सिव अगर गुंके अपने आप शे ऐस रिलेटीड विफ यह देन आर इस रिलेशन रिफलेक्स घुटा अगर दो सैट्स फ चे-विए अपने आप से associated हैं तो उनको जो associate करने वाला relation है वो relation क्या कहलाएगा reflexive चीक है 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 सेकिंड सिमेट्रिक सिमेट्रिक बच्चों जैसी सेट हो गया हमारा ही यहां पर भी यह है हाँ मांदो कोई एक एलिम्न वी से असोशीटीड हैं अर्ण किसे से ऑसोशीटीड है एक बात अस्व Lee में है तो एलिमेंट सैकिंड सैट में होगा दौइद साइड सेम सेट ए दौनों साइड सेम सेड और से यां में होगा ओर क्या था साइड भोगा प्र यह टोगा को टीक है कि इस ईपी बिलोंग इवर क्या मीनिंग है कि ए इस रिलेटीटेट बिए ऐसे रिलेटिड है मृषप इस बी ए बिलोंग स्टुर मतलब बी यह से रिलेत होना चाहिए तो इस रिलेटिडन को क्या कहेंगे ? symmetric and R is symmetric कैसे भी रलेशन को symmetric होने के लिए क्या होगा ? इक a.b. belongs to R implies ba belongs to R राइड अर्जन समझ आया औरизंट तो भी reflexive क्या होना चाहिए ? symmetric symmetric होने क्या होना चाहिए ? So, for every AB belonging to R, BA must also belong to R. For every AB belonging to R, BA must also belong to R. Third, transitive. Transitive, the relation R is said to be transitive if AB belongs to R, BC belongs to R, implies AC belongs to R. ABR में belong करता है, BCR में belong करता है, and AC अगर R में belong करता है, AC अगर R में belong करता है, तम क्या कहेंगे, relation is transitive. If AB belongs to R, BC belongs to R, AC belongs to R, relation is said to be transitive. For example, अगर किसी relation में 1, 2 है, मतलब 1 किसे associated है, 2 से, and 2 associated है, 3 से, तो 1 अगर 3 से associated है, 1 किसे associated है, 2 से, 2 किसे associated है, 3 से, अगर 1 3 से associated है, तो आम relation को transitive कहेंगे, नहीं तो transitive नहीं होगा, करेक्ट, तो बच्चे तो type of relation, पहला हमने किया universal relation, second हमने किया empty relation, third हमने किया reflexive relation, fourth हमने किया symmetric relation, transitive relation, ठीक है, यह आपको पता होना चाहिए, एक्सरसाइज के आज़ो बच्चों, first question, क्या है, एक even हामे, ए ऐ हामे given है, ठीक है, एक इवन है ए में क्या है ए में एमें एलिमेंट इवन है तो थी पूर तिस तिल फॉर्टीन विए ए अर एक रिलेशन गिवेन है R is equal to R having element X Y 3 X minus Y is equal to 0 क्या पता सकते हैं इस relation में कौन से elements होंगे A set हमें एवन है A में elements के हैं 1, 2, 3, 4, till 14 relation R has element X Y such that 3 X minus Y is equal to 0 क्या पता सकते हैं इस relation में कौन से elements होंगे 1, 3 1, 3, 1, 3, 2, 6 2, 6, Arjun 3, 9, 4, 12 4, 12 4, 12 1, 2, 3, 2, 3 Why don't you come to come here Arjun? तो बिकोज अगला element 5, 15 होता और 14 5, 15 होगा element दोनों साइड एके ही होने चाहिए left side में यह है राइट में भी है यहां का 5 यहां के 15 से associate हो सकता था लेकिन 15 यहां पर है ही नहीं राइट? तो यह यह रिलेशन रिफ्लेक्सिव है कौन बताएगा? यह रिलेशन रिफ्लेक्सिव और यह रिलेशन रिफ्लेक्सिव नहीं है क्यों नहीं है? यहां पर 11 लिखा होता है यहां पर 11 लिखा होता है एस हुआ बिलॉंस तो ए बद 11 दो बिलॉंस तो अउप्लाइजरेश नॉथ है नॉथ है नॉथ है आड रेश्लेक्शिव नॉथ है और रेश्लेक्शिव नॉथ है करेक्ट R is not reflexive second symmetric में क्या होगा symmetric में क्या होगा बताओ जरा देखो बचो 1,3 हमारे relation में बिलॉंग कर रहा है 1,3 बिलॉंग तो R बिलॉंग तो R IMPLIES R is not symmetric R symmetric नहीं है 3rd क्या ही ट्रांजिटिव है निरूद? Sir, नहीं होगा क्यों नहीं होगा 1,3 बिलॉंग करता है 3,9 बिलॉंग करता है 9,1 बिलॉंग नहीं करता है 1,3 बिलॉंग करता है 9,9 बिलॉंग करता है 1,9 बिलॉंग करता है but, 1,9 बिलॉंग करता है 1,9 बिलॉंग करता है implies r रहाड और regardless R is not तो यह करें निकलना है कहीं नेक्स सेटरड़ी क्लास का क्या टाइम है एक बर वापिस अब इस सब्सक्राइब दिछ लिए आपका क्या टाइमिंग होता है तक आपकी क्लास कितने बिजे तक होती है वहाँ पर शलती है कितने बिजे तक थोटी त्वल्फ थोटी है अब आधी क्लास में भी ज्वाइन नहीं करते हैं वहां से सब्सक्राइब करने पड़ते हैं अच्छा अनिरुद इजरा हो आपके राजे सब्सक्राइब क्लास है अगर जा रहे होगे तो मैसेज कर देना फिर गुरूप में फिर हम 12 लोग पर रख लेंगे अभी 1130 है ठीक है सब्सक्राइब होगे सब्सक्राइब होगे सब्सक्राइब करोंगे जो क्लास आपने विश्टियों देखोंगे भाब गया